1861 में आज एक दिन मश्हूर तिलिस्मी लेखक देवकी नंदन खत्री का जन्म हुआ था चंद्रकान्ता, चंद्रकान्ता, संतती, भूत, नात, काजर की कोठरी, नरेन, मोहनी, आदिन की प्रमुक रचनाये हैं इनके उपन न्यास चंद्रकान्ता ने हिंदी भाषा के प्रचार प्रसार में अहम युगदान दिया 1869 में खत्री ने अपना नेजी प्रेस खोला, जिसका नाम लहरी प्रेस रखा देवकी नंदन ने उपन न्यासों में कई आयारों और पात्रों के नाम अपने दोस्तों के नाम पर रखे इस तरह से उन्होंने अपने कई घनिस्ट मित्रों और संगी साथियों को अपनी रचनाओं से अमर बना दिया 1960 में आज एक दिन पश्चमी लंदन के शाफट बोश इलाके में बीबीसी का नया टीवी सेंटर खुला था ब्रतानी वेपार के नमद्य निजर एक दिशमलों दो करोड पाउंड की लागत से एटीवी सेंटर तयार किया गया था इस टीवी सेंटर की इमारत में साथ टेली विजन स्टूडियो थे और सबसे बड़े स्टूडियो का खशेत रुफल 11,000 वर्क फुट था बीबीसी के इस दफतर के निर्माड में 6 साल लगे थे इस परिसर में कई दफतर रेस्टोरेंट आदी खोले गए थे बीबीसी के अध्यक्ष जेराल बीडल ने इस बात पर भी जोर दिया किस नए दफतर का निर्माड पूरा हो जाने के बाद पूरे बिर्टन में दिखाये जा रहे सस्ते अमेरकी प्रोग्रामों पर रोक लग सकेगी आज के दिन 1974 में अर्जंटीना में पहली मैला राष्टपती के रूप में मारिया स्टेला इसाबेल मार्टनीज दी पैरोन ने शपत ली थी 43 वर्ष की उमर में राष्टपती बनने वाली मारिया देश के तिहास में सबसे कम उमर की राष्टपती थी मारिया के पती और अर्जेंटीना के ततकाली राष्ट पती युवान पैरोन ने तबिद खराब होनी के वज़े से अपना पत छोड़ दिया था माना जाता है के अर्जेंटीना के शक्तिशाली गुटो जिन में फाउज और कर्बचारी संगठन भी शामिल थे उन सब ने मारिया का समर्थन किया था 1988 में आज एक दिन राजस्थान की मशूर लोग गाई का गवरी देवी का निधन हुआ था मान गाई की के लावा गवरी देवी ठुमरी भजन और घजल गायन भी करती थी 2013 में इने राजस्थान रत्म पुरसकार से सम्मानित किया गया इन्हें मरू कोकिला कहा जाता है 2007 में आज एक दिन एपल का पहला स्मार्ट फोन आईफोन बाजार में आया था समार्ट फोन का विचार सबसे पहले सत्तर के दशक में आया था जब किसी ऐसी मशीन के बारे में सोचा गया जो कम्प्यूटर और फोन दोनों का का काम कर सके हाला कि इस कल्पना को सच्चाई में तबदील होने में काफी वक्त लग गया एपल ने आईफोन में दूसरे समार्ट फोनों के मुकाबले कुछ अलग और उच्छ तकनीक प्रोग्राम डाले जोनों ने उसे बाजार में खास जगेंदे लाई सेलुलर और वाई-फाई दोनों तरह के कनेक्शन के लावा फोटो और वीडियो शूटिंग के लिए भी 3GS और इसके बाद आने वाले आईफोन के मौडल काफी अच्छे माने जाते हैं अब तक बाजार में आईफोन के 6 मौडल लाउंच हो चुके हैं और आज इक दिन 29 जून देश में सांक की दिवस के रूप में मनाया जाता है यik दिन भारत के मशुर वैग्यानिक और सांक की विद पी-सी महाल अनोविस की सांक की विकास के शेत्र में दिये गए युगदान के लिए मनाया जाता है 2013 के सांखिकी दिवस का राश्ट्री सुतर पर मुक्य समारो विज्ञान भवन नई दिल्ली में आयूजिर किया गया था इस अफसर पर प्रोफेसर सीयार राव के सम्मान में दिया जाने वाला राश्ट्री सांखिकी पुरसकार भारती रिजर्ब बैंक के जाने माने सांखिकी विद डॉक्टर अभिमान दास को दिया गया था इस दिवस का उद्देश सामाजिक आर्थिक नियोजन और नीटी निर्मार में पीसी महाल अनोबिस के युगदान के प्रती युवाओं के बीच जागरुकता पैदा करना और उन्हें पर इरिद करना है